नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हिमलेश देवांगन और स्वागत है आप सबका आज के एक नए वीडियो पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो पर बात करने वाले हैं, यदि आपके मुर्गे के पैर के नीचे गांठें बन जाती है, मतलब मुर्गे के पैर के नीचे जो है गुखरू बन जाता है, जैसा कि आप वीडियो पर देख पा रहे हैं, तो जब भी आपके मुर्गियों में इस प्रकार से गांठें बन जाती है तो इसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है और इसका ट्रीटमेंट करना क्यों ज़रूरी होता है, ये पूरी जानकारी आपको आज के इस वीडियो पर मिलने वाली है। तो वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो के अंत तक बने रहिए और चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों, जब हम किसी भी नस्ल की प्रजाति की murgi palan करते हैं तो कभी-कभी यह देखा जाता है कि मुर्गे के जो पैर के तलवे पर जो है गठाने आ जाती है, या यह भी बोल सकते हैं कि मुर्गे के पैर के अंदर जो है गुखरू बन जाता है, जिसके कारण मुर्गे को चलने में प्रॉब्लम होता है, मुर्गा जो है लंगड़ा कर चलने लगता है। तो मुर्गे में जब भी ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है तो बहुत सारे हानि देखा जाता है। जैसा मुर्गा को यदि हम क्रॉस के लिए रखे हुए हैं तो इस स्थिति में अच्छे से क्रॉस नहीं कर पाता है, क्योंकि क्रॉस करने के लिए अच्छे से बैलेंस नहीं बना पाता है। और दूसरा चीज़, यदि हम फाइट के पर्पज़ से इस्तेमाल करना चाहते हैं तो फाइट के पर्पज़ से भी यहाँ इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो अच्छे से चल नहीं पा रहा है वो फाइट के लिए बिल्कुल भी काम नहीं आएगा। तो दोस्तों, जब भी आपकी मुर्गियों में ये प्रॉब्लम होता है तो उसको आसानी से ठीक किया जा सकता है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको यह देखना है कि मुर्गी के पैर के नीचे में इस तरह से गांठें आ जाती है, इस तरह से गुखरू बन जाता है। इसको ठीक करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, बहुत सारे इलाज होते हैं, परंतु आपको मैं जो है, जो मैं कंटिन्यू यूज करता हूं और मुझे जो है काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है, वही नॉलेज आपको बताने वाला हूं। आपको जो है लाइव प्रैक्टिकल बताने वाला हूं, जो मुझे अच्छा लगता है वही चीज़ आपको बताने वाला हूं। इससे आपके मुर्गे में जो गांठ गांठे की प्रॉब्लम है, मतलब पैर के नीचे जो गुखरू बन गया है, वो पंद्रह दिन के अंदर में पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको यह करना है, ये जो है ग्रीस है, जैसे हम ऑटो सेंटर वगैरह में जो यूज किया जाता है, मशीन वगैरह में ग्रीसिंग किया जाता है, वही ग्रीस है। तो इसको हमें मुर्गे के पैर पर जहाँ पर गांठें हो गई है वहाँ पे लगा देना है। सबसे पहले तो मुर्गे के पैर को अच्छे से साफ़ कर लेना है, धो देना है। उसके पश्चात ये ग्रीस को लगा देना है।
बहुत बड़े गुखरू फिर बहुत टाइमिंग चाहिए।
लगा लेने के पश्चात कोई भी पॉलीथीन लेना है और पॉलीथीन को इस तरह से कवर कर देना है जैसा मैं वीडियो पे कर रहा हूँ, ठीक इसी प्रकार, क्योंकि पानी वगैरह है इसके अंदर ना जाए तो ऐसे ही आपको कर देना है।
एला अभी।
उसके पश्चात बाहर से आपको जो है पट्टी बांध देना है। यह जो है वाइट पट्टी है, आप कोई भी पट्टी बांध सकते हैं। यदि आपके पास पट्टी नहीं है इस प्रकार से तो आप जो है कॉटन के कपड़ा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से कर देना है। इसको क्यों किया जाता है तो मैं बताता हूँ। यह होता है ग्रीस, जो मुर्गे के वहाँ पर गांठें बन गई है उसको जो है नरम कर देता है और कुछ दिन बाद जो वो गांठे को जो है उसके पैर से अलग कर देता है। तो आपको जो है ऐसे ही बांध देना है। बांध देने के पश्चात आपको जो है छोड़ देना है। मुर्गा को लगभग हफ्ता दिन तक छोड़ देना है।
उसके पश्चात हफ्ता दिन बाद आपको देखना है, आप आएंगे तो देखेंगे कि मुर्गे के जो गांठें हैं वो जो है निकल जाता है और राइट साइड में जो ख़राब उसके स्किन रहेगा उसको न्यू ब्लेड के माध्यम से काट लेना है। कुछ कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से मैं यहाँ चीज़ नहीं दिखा पा रहा हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मेरे चैनल पर दो गाइडलाइन स्ट्राइक पड़ा हुआ था, जिसके कारण मैंने बहुत दिनों बाद ये वीडियो बना रहा हूँ। तो काटने के बाद जो है इस तरह से दिखेगा, मतलब आसपास के एरिया को पूरे अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो ऐसे हो जाता है। उसके पश्चात आपको जो है एक पेंटिड्स four hundred M G tablet लेना है। इसको एक टेबलेट को या आधे टुकड़े को थोड़ा सा क्रश कर लेना है और उसके पैर पर डाल देना है। कभी-कभी होता है कि ब्लड आने लगता है, इससे होगा कि ब्लड आना जो है बंद हो जाता है। उसके पश्चात आप कोई भी पोइडिन लोशन लेकर के उसके पूरे पैर पर अप्लाई कर देंगे और रुई पर भी पोइडिन लोशन लेकर के वहाँ पर पट्टी बांध देंगे। इस तरह से आपको कर देना है। आपको प्रत्येक, प्रत्येक सप्ताह में कम से कम दो बार इस पट्टी को चेंज करना है। तो ऐसा करने से उसके जो घाव है वो भर जाएंगे और साथ ही साथ आपको जो है पेंटिड्स की दवाई जो है आपको मुर्गे को खिलाना है, या जो है सूखने में मदद करता है, उसके दर्द को भी कम करता है। तो आपके मुर्गे के साइज के हिसाब से आपको देना है। जनरली आप जो है आधी टेबलेट सुबह, आधी टेबलेट शाम को दे सकते हैं। लगातार सात दिनों तक इस टेबलेट का इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों ऐसा करने से आपके मुर्गियों में जो है पैर के तले पर जो गठाने आ जाती है, पैर के पैर में जो है गुखरू बन जाता है, तो ये प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगा।